हाय फ्रेंड्स, मैं ParvinderKhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम अतुल पांडे जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे 1993 की एक गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था, जर्मनी में खेली गई थी। दो लेस नोन खिलाड़ी Dragoslav Tomic और Frank Winzbeck. फ्रेंड्स, दोनों ही खिलाड़ी जर्मनी के हैं, लेकिन हाई रेटेड खिलाड़ी नहीं है। I think Tomic की रेटिंग 2100 इनकी मैक्सिमम रेटिंग रही है और वहीं फ्रैंक की रेटिंग 1800 अबाउट मैक्सिमम रही है इनकी। लेकिन लेस रेटेड खिलाड़ियों की गेम भी कम एक्साइटिंग नहीं होती। चलिए इस गेम को देखते हैं। ई फोर के साथ यहाँ टॉमिक ने शुरू किया, फ्रैंक ने खेला Sicilian C five, knight F three, D six, D four, C takes D four, knight takes D four, knight F six, then knight C three, knight C six, then bishop E two square पर, E six, then bishop E three, bishop E seven, then queen गई डी टू स्क्वायर पर, ए सिक्स और इसके बाद यहाँ दोनों साइड्स ने कैसल किया। Rook at A goes to D one, then queen C seven square पर, एफ फोर, बिशप आया डी सेवन स्क्वायर पर, knight takes C six, finally material exchange हुआ सी सिक्स स्क्वायर पर, bishop takes C six, pressurising this E four pawn, तो इसका डिफेंस बिशप एफ थ्री ऑब्वियस है। Rook at A goes to D eight और यहाँ क्वीन के सामने रुक आ चुका है, तो ऑब्वियस मूव है क्वीन को एफ टू स्क्वायर पर ले जाओ। और अब व्हाइट क्या थ्रेट दे रहा है अपने बिशप को बी सिक्स स्क्वायर पर ले जाकर क्वीन और रुक पर अटैक लगाने का, तो रुक डी सेवन इसीलिए शायद पहले ब्लैक ने किया। बिशप आया बी सिक्स स्क्वायर पर, यहाँ क्वीन पर अटैक बना, क्वीन पहुंची बी एट स्क्वायर पर, जी फोर, then हुआ डी फाइव। फाइनली चलिए पॉन एक्सचेंज की कोशिश है। एक मूव जो व्हाइट के लिए है वो इस ई पॉन को आगे पुश करने का है, मुझे वही ज़्यादा बेटर लगता है। लेकिन यहाँ व्हाइट ने अपने जी पॉन को आगे पुश करके नाइट पर अटैक बनाया, तो यहाँ हुआ नाइट टेक्स ई फोर। कह सकते हैं कि डिलेड पॉन एक्सचेंज होगा। पॉन यहाँ पर गंवाना पड़ा व्हाइट को, लेकिन knight takes E four, D takes E four होने के बाद पहले हुआ रुक टेक्स डी सेवन और बिशप को डिफेंस कर डिफ्लेक्ट करवाया गया यहाँ इस ई फोर पॉन की डिफेंस से। Bishop takes D seven, bishop takes E four, F five, bishop पर अटैक, बिशप पहुंचा डी थ्री स्क्वायर पर, ई फाइव और यहाँ जैसा कहते ही हैं attacking the base of the pawn chain. Bishop C five, यहाँ पर बिशप एक्सचेंज की कोशिश है, मैं कह सकता हूँ कि बिशप को पिन कराया है ब्लैक के, तो क्वीन गई डी एट स्क्वायर पर, बिशप अपने डिफेंस किया। एच फोर और फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर मेरे ख्याल से रुक भी आ सकता था डी फाइल में, लेकिन एक और ऑप्शन है ई टेक्स एफ फोर की, वो भी शायद बेटर होती, पर यहाँ खेला गया ई फोर, बिशप पर अटैक बना, बिशप बचा एक चेक देकर उसको सी फोर स्क्वायर पर ले जाकर, तो किंग आया एच एट स्क्वायर पर, बिशप डी फोर और यहाँ बिशप के डी फोर स्क्वायर पर आने के बाद वैसे दोनों बिशप अगर देखा जाए तो बहुत ब्यूटीफुल डायगोनल कवर की हुई है इन्होंने। तो फ्रैंक ने अपने बिशप को सी सिक्स स्क्वायर पर लिया, रुक आया डी वन स्क्वायर पर, फाइनली ये रुक डी वन स्क्वायर पर जाकर क्वीन के सामने आ ही चुका है। तो bishop C five, bishop exchange की कोशिश है, मेटल एक्सचेंज को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड किया है। एच फाइव, इतनी देर में व्हाइट को अपने इस एच पॉन को आगे पुश करने का मौका मिल ही गया है। Bishop takes D four, queen takes D four, queen takes D four with check, rook takes D four और फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर H six was the best move for black, लेकिन जी सिक्स पॉन आगे पुश करने के बाद यहाँ White ने खेला एच सिक्स और ब्लैक को बैक रैंक चेकमेट्स की प्रॉब्लम में धकेल दिया है। लाइट स्क्वायर बिशप की आप पोजीशन को देखिए, यहाँ ब्लैक का किंग स्टेलमेटेड कंडीशन पर है, मींस रुक कम से कम अब एट्थ रैंक को छोड़कर जा ही नहीं सकता। तो ब्लैक की ऑप्शंस कंसिडर करते हैं। ऑप्शन अगर यहाँ इस ई पॉन को भी आगे पुश किया जाएगा तो मुझे नहीं लगता बहुत आगे ये सफर तय कर पाएगा। ई थ्री के बाद यहाँ White अपने किंग को मूव कर लेगा। जब तक यहाँ ब्लैक का ये रुक लगेगा, मैंने जैसे पहले का रुक तो एट्थ रैंक को छोड़ ही नहीं सकता, बैक रैंक चेकमेट का खतरा रहेगा ही रहेगा। तो ई थ्री ठीक है। वेल ए फाइव, लेकिन ए फाइव से कुछ सॉल्व नहीं होता ब्लैक के लिए। टॉमिक ने यहाँ किया king F two, then rook C eight square पर, king E three, then rook E eight square पर। ब्लैक बहुत आउट ऑफ मूव्स कह सकता हूँ ब्लैक को यहाँ। Rook D six, then rook C eight, bishop E six, rook पर अटैक बना, रुक गया ई एट स्क्वायर पर, then हुआ C four, rook B eight, then B three, bishop E eight, then हुआ ए थ्री, बी सिक्स, बिशप आया डी फाइव स्क्वायर पर, बी फाइव, then हुआ सी फाइव। कोई जरूरत नहीं है पॉन एक्सचेंज करने की। दो पॉन्स के सामने White के दो पॉन्स हैं जो रोकने के लिए काफी होंगे। बी फोर, फिर वही बी पॉन पुश हुआ, लेकिन ए फोर कोई जरूरत नहीं है पॉन एक्सचेंज करने की। अब फ्रेंड्स आप यहाँ देखिए ब्लैक की गेम की स्ट्रेटेजी। उन्होंने यहाँ अपने सारे पॉन्स लॉक करवा लिए हैं, ब्लैक के लिए कोई मूव नहीं छूटा है, सिर्फ White को अपने किंग को ही मूव करना पड़ेगा, तभी उसके पास यहाँ ई पॉन का एक मूव आएगा पॉन्स के लिहाज से। यहाँ रुक और बिशप के मूव्स अभी बचे हुए हैं, अदरवाइज ब्लैक की यहाँ कोशिश है कि किसी तरह से इस गेम को स्टिलमेट करवा दे। रुक सी एट, यहाँ इस पॉन पर अटैक बना, लेकिन ये पॉन आगे बढ़ने के लिए तैयार है। सी सिक्स, तो रुक डी एट, फाइनली ब्लैक ने अपनी प्लानिंग पर काम किया। और फ्रेंड्स ये बहुत शानदार मूव है। अगर इस पॉइंट पर White rook takes D eight करता है तो ये स्टेलमेट है, ब्लैक आउट ऑफ मूव्स हो चुका है, बिशप फिलहाल यहाँ पर पिन है। ब्लैक की पूरी स्ट्रेटेजी इसी बात पर काम कर रही है, लेकिन White का ये सी पॉन इतनी आगे पुश हो चुका है कि अब ब्लैक के लिए प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स है। यहाँ हुआ सी सेवन, रुक पर अटैक बना, तो क्या अब ब्लैक यहाँ रुक टेक्स डी सिक्स कर सकता है? क्योंकि सी एट इक्वल्स क्वीन का मतलब फिर वही स्टेलमेट वाली बात आती है। लेकिन अब रुक का एक मूव बचा हुआ है, रुक को अगर डी एट स्क्वायर पर प्लेस किया भी गया तो क्वीन जाएगी सी सेवन स्क्वायर पर और अगले मूव में यहाँ चेकमेट की थ्रेट दी जाएगी। रुक डी सेवन कर देते हैं, लेकिन अब White की क्वीन के पास एक रास्ता है चेकमेट तक इस गेम को पहुंचाने का। क्वीन ई फाइव चेक होगा, रुक बीच में लगेगा, then H takes G seven और यहाँ ये पॉन से चेकमेट हो सकती है। खैर ब्लैक भी यहाँ अब इस रुक को तो ले नहीं सकता, तो ब्लैक ने अपने रुक को सी एट स्क्वायर पर प्लेस किया, लेकिन रुक डी एट, और फ्रेंड्स ये आखिर क्या मूव चला है टॉमिक ने, रुक टेक्स डी एट, और अब यहाँ ये पॉन क्वीन प्रमोट हो ही नहीं सकता, अदरवाइज अगले मूव में फिर वही स्टेलमेट होती है। लेकिन यहाँ अंडर प्रमोशन आया टॉमिक का, उन्होंने यहाँ किया C takes D eight promoted to bishop, और यहाँ इस मूव के बाद Frank Winzbeck ने रिजाइन कर दिया। और फ्रेंड्स, रेजिग्नेशन का रीजन अगले मूव में यहाँ चेकमेट की थ्रेट है और इस चेकमेटिंग थ्रेट से बचने के लिए क्या किया जा सकता है, बिशप को एफ सेवन स्क्वायर पर लगा जा सकता है, क्योंकि अब अगर चेक आती है तो ब्लैक के किंग के जाने के लिए एक रास्ता है। दूसरा, अगर White इस बिशप सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट करता है तो फिर वही स्टेलमेट हो जाती है, तो किंग को ले जाया जाएगा White के द्वारा डी फोर स्क्वायर पर एक वेटिंग मूव खेला जा सकता है। ब्लैक के पास ऑप्शंस लिमिटेड है, किंग को जी एट स्क्वायर पर प्लेस कर दो, then bishop takes A five. और अब White के पास काफी समय होगा बाकी के पीसेस को लेने का। King F eight, bishop takes B four check, king E eight, whatever it is. अब बिशप एक्सचेंज हो सकते हैं और उसके बाद यहाँ ये दो पॉन आराम से क्वीन प्रमोट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को अतुल पांडे जी के द्वारा बताई गई गेम जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.